Welcome to all of you, आप सभी लोग का स्वागत है आज हम लोग एक नया सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं जिसमें हम लोग questions का discussion करा करेंगे ये questions objective भी रहा सकते हैं ये questions subjective भी रहा करेंगे ठीक है? तो ये दो level में actually हम लोग इसको जो रखा करेंगे एक level 1 जो की एक तरह से देखी है तो fundamental level रहा करेंगे जिसमें direct questions रहा करेंगे जो topic आपका discuss होता रहेगा उसे direct questions रहा करेंगे यदि आप उस subject को, topic को, chapter को आप अच्छी तरह से पढ़े हुएं तो प्राया आपका ये revision भी हो जाएगा या आप पढ़ चुके हैं सब पूच कर लिजी और आप practice करना चाहते हैं तो आप इस पर practice कर सकते हैं ये questions आपको हर जगा काम में देंगे graduation में भी आपको काम में देंगे साथ में competitions वगारा जो आप देते हैं graduation level पर जैसे IT exam हो गए jest हो गए और भी tiffer exam हो गए और भी कई सारे जो exam रहा करते हैं उसके competition में आपको ये direct काम में देगा ठीक है तो हम लोग ये series को रखेंगे और इसमें अच्छी तरह से topic wise रखे हुए रहे हैं जैसे इमानलीजी ये topic जो चल रहा है heat and thermodynamics या thermal physics जो की graduation first year में आपका ये subject रहा करता है तो उसमें हम लोग chapter wise जैसे ideal gas equation लेके चलेंगे आगे हम लोग thermodynamics thermodynamics में भी basic law of thermodynamics ध्यान में होगा Maxwell's law of thermodynamics जिसमें आप काफी जादा एक तरह से discussion एक तरह से रहता है और नया discussion रहता है graduation में आपको जो चलेंगे उसके बाद फिर आपका thermal radiation वाला part आपका रहा करता है उसके बाद आप जो है transport phenomenon of gas kinetic theory of gas काई सारे topics आपके जो है graduation में रहते हैं first year में heat and thermodynamics के नाम पे तो हम chapter wise actually इसको लेकर चलेंगे ठीक है इसे क्या होगा कि आपको topic को practice करने में revision करने में भी काफी मदद मिलेगा ठीक है और ये दो level में रहेगा एक direct fundamental level रहा करेंगे और एक थोड़ा complicated level रहा करेंगा जो की competitions में tricky type में या multi conceptual या बोल सकते हैं उसमें थोड़े mathematical difficulty रह सकते हैं कई सारे concept mixed रह सकते हैं ठीक है तो वैसे questions भी रहा करेंगे तो हम आपको indicate कर देंगे कि वो किस level का actually है ठीक है तो अभी जो हम लोग discuss करने वाले हो heat and thermodynamics का ideal gas topic जो रहता है chapter रहता है उसका हम लोग discussion करेंगे और ये level 1 category का actually रहेगा ठीक है तो हम लोग आगे चलते हैं और एक-एक करके discussion में इसे participate करते हैं ठीक है तो पहला जो question है the molecules of an ideal gas ठीक है ideal gas ideal gas की बारे मापको मालूम है कि ideal gas आपको जो है जैसे जो आपको kinetic theory of gas का जो है assumptions का पालन करा करता है उसको हम लोग ideal gas बोलते हैं या perfect gas भी बोला करते हैं दूसरा जो रहता है real gas तो वास्तों में जो हम लोग gas देखते रहते हैं जो experiment या जो हम लोग वातवरन में देखते हैं ठीक है यह सभी gas real होते हैं ठीक है practical gases होते हैं लेकिन ideal gas हम लोग conceptual रूप में जो हम लोग heat and thermodynamics में पढ़ते हैं जिससे gas के कई सारे properties बगरा को discuss कर सकते हैं ठीक है तो ideal gas जो कि आपको assumptions of kinetic theory of gas को follow करता रहता है ठीक है जिसमें हम लोग पढ़ते हैं पढ़े होंगे न ध्यान में होगा kinetic theory of gas में assumptions पढ़े होंगे ठीक है कि जो जितने भी को समझ सकते हैं जैसे आप यहाँ पे कि वो आपको molecules या items से मिल करके बने हुए और इसका किसी भी direction में motion हो सकता है ठीक है यह आपस में interact नहीं करते हैं इस तरह का जानकारी जो है assumptions में लिए गयते हैं जो कि एक तरह से practical gases के लिए interaction आपको allowed रहता है जिसके आपको रहा करेगा ठीक है उसके बाद वैबरेशनल मोसन रहेंगा जो कि हाई temperature पर रहता है तो इसी पर अधारी थी यह question actually ठीक है ideal gas के पास molecule के पास किस तरह का energy रहता है तो सिर्फ काइनडी का energy रहा करते हैं क्योंकि उसके molecules आपस में interact नहीं करा करते हैं इसलिए potential energy के बारे में बात नहीं करते है आईडियल gas के case में वहीं बोलता real gas यह practical gases में तो potential energy रहा करते हैं ठीक है तो assumptions में हम लोग consider क्यों रहते हैं कि यह जो molecules रहते है ideal gas के या perfect gas के वह आपस में interact नहीं करते हैं इसलिए उसके पास किसी तरह का potential energy एक्शुनी नहीं रहा करेगा ठीक है तो जो option रहेंगे क्या रहेंगे इसका ये kinetic energy ठीक है kinetic part में रहा करेगा और ये जो energy रहते है kinetic form में तीन तरह से इसको एनर्जी को आप बोल सकते translational kinetic energy ठीक है translational kinetic energy ठीक है पलस और क्या rotational kinetic energy rotational form में रह सकता है ठीक है पलस higher temperature दीजीगा तो vibrational energy के form में रहे ठीक है तो यह जो दोनों आपको case रहा करता है यह polyatomic जैसे diatomic gas रहा, triatomic gas रहा ठीक है उस वाले case में इसको हम लोग apply करा करते हैं जो single molecules वाले रहा करते हैं तो हम लोग discussion में जो है जरूर धिहान में रखेंगे कि हम लोग कुछ topic को इसके आगे पीछे भी हम लोग discuss करेंगे ताकि यह सिर्फ answer questions नहीं रहा जाए ठीक है कि सिर्फ answer दे करके trick नहीं मार दे, आपकी इसके आगे पीछे एक तरह से discussion रहेगा, जिससे आपको अच्छा से revision हो पाए, या topic के बारे में अच्छा से clarity actually मिल पाए, ठीक है, उस chapter के बारे में, ठीक, next question में हम लोग चलते हैं, value of boljeman constant, the boljeman constant काफी popular रहा करता है, जब भी आप thermo dynamic से पढ़ते रहते हैं, तो यह boljeman constant आता है, इसको हम लोग small case से denote करते हैं, हम cursive में इस तरह से कलिक दिया करते हैं, इस तरह का, ठीक है, और ऐसे भी book में आपको denote करते हैं, बलकि most of the book में तो इसी तरह का cursive case ही denote रहते हैं, boljeman constant, तो यह क्या होते हैं, इसका gas constant के साथ relation रहता है, gas constant divided by avagadro number रहा करता है, यह gas constant रहता है, universal gas constant, ध्यान में होगा ही आपको जो है, इसको universal gas constant बोलते हैं, इसका value क्या हुआ करता है, इसका value 8.31 joule per mole per Kelvin हुआ करता है, ठीक है, clear है, और यह इसका जो value रहता है, यह avagadro number है यह avagadro number, ठीक है, इसका जो value रहा करता है, ठीक है, ध्यान में होगा ही आपको, यह avagadro number इसका value जो रहता है, वो 6.023 into 10 to the power 23, यह एक number रहा करता है, ठीक है, यह लग बात है कि आप chemistry में ज़्यादा सुनते हैं, ठीक है, तो आपके दिमाग में इसा fix हो जाता है, यह atom molecules मे ही लगा जाते हैं, ऐसा बात नहीं है, जैसे आप दर्जन बोलते हैं, 12 चीजों का कोई quantity रहा था, तो इसको एक दर्जन बोल देते हैं, तो वैसा ही जो इतना number यह दी कोई भी चीज रहेगा, चाए atoms रहे, चाए molecules रहे, चाए कोई object रहे, तो आप उसको बोलते हैं कि यह 1 mole है, ठीक है, और 1 mole जो होते, कितने बरावर होते हैं, 6.023 into 20 to the power 23 के बरावर होते हैं, ठीक है, इसको ऐसा नहीं समझते हैं कि fraction में, आप इसके 10 to the power 3 इसमें से बाहर निकाल लिजेगा, अच्छली, multiply कर दिजेगा, तो 6023 into 20 to the power 20 के form में जो है, इस चला जाएगा, ठीक है, तो खेर, वो तो अलग बैटर है, लेकिन हम लोग बोल रहे थी, कि बोल जो मान constant, ठीक है, तो इसका value तो आपको याद होगा है, लेकिन फिर भी हम इसके बरावरा discussion कर देने कि अक्छली क्या रहते हैं, तो आप इसको जब divide करिएगा, 8.31, और by 6.023 into 20 to the power 23, तो k का जो value ज minus 23, सही सी देखिए तो इसका digit थोड़ा ध्यान में रखिएगा, तो देखते हैं कि जो universal gas constant होता है, 8.31, इसमें जो digit है देख लीजिए, इसको उल्टा अधियब पढ़ते हैं, ठीक है, तो थोड़ा point को घसका करके, तो 1.38 आप ऐसे, और ये जो 10 to the power 23 जो अवे गैडरोन न अबर के, ठीक है, तो ये हम लोग का हो गया, इसके बाद हम लोग next question में चलते हैं, तो आप अच्छा है कि column copy भी आप निकाले रही है, ताकि आप साथ साथ में note भी कर सकते हैं, ठीक है, ऐसे आप देख लीजिए, लेकिन साथ में इसको note करते रहेगा, तो एक notes भी आपका त्यार हो जाएगा, इस तरह का, questions का से topic wise आपका त्यार हो जाएगा, और इसी बहाने आपका revision भी हो जाएगा, ठीक है, जब questions बगरा करते हैं, तो आप formula बगरा पे, उसके topic बगरा में जादा concentrate रहते हैं, जादा active mode में आप रहा करते हैं, ठीक है, next question, third question हम लोग का जो है, तो यह बोल रहा है कि जो kinetic energy, sorry, kinetic theory of gas के coding जो है, ठीक है, जो assumptions है kinetic theory of gas के coding, ठीक है, तो उसको assume करते हुए, जो हम लोग derivation करते हैं, जिसमें pressure और density और velocity के बीच में relation हाता है, तो famous relation जो रहता है, वो P is equal to 1 by 3 rho C square हुआ करते हैं, ठीक है, जहाँ rho जो है, density of the gas है, और C जो है, आ वरना V RMS से भी इसको denote कर सकते हैं, root minus square velocities को बोलते हैं, ठीक है, तो इसमें option कितना हो जाएंगे आपको जो है, यह second वाला आपका option हो जाएगा, ठीक है, 1 by 3 rho C square, इसका derivations भी रहता है, important, ठीक है, अब हम लोग जो है, next में चलते हैं actually, temperature of gas, अब यह देखी, यह वाला जो र increase कर दिये जा रहा है, double, triple, ऐसे कर एक questions रहते हैं, तो आपको देखे, V RMS का जो formula actually रहा करता है, RMS velocity, जिसको हम लोग C से भी denote करते हैं, thermodynamics वाले में, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, थर्मो डाइनमिक्स में हम लोग C से जो है, prior capital C का प्रयोग करा करते हैं, इसका हम लोग RMS velocity के लिए भी इसको प्रयोग करते हैं, ठीक है, thermodynamics में specific symbol होते हैं, वारना V RMS भी लिख सकते हैं, ठीक है, बाके ऐसे हम लोग small C का प्रयोग जो करते हैं, light के speed के लिए करते हैं, और coulomb वगरे के लिए भी हम लोग capital C का प्रयोग करते हैं, लेकिन thermodynamics में हम लोग C का प्रयोग जो है, root mean square speed के लिए भी करा करते हैं, जैसे इस वाले में कैसे किये थे, ठीक है, तो standard notation, इसलिए ध्यान डखने के लिए आपको बता दे रहें, वारना V RMS से तो पहचान होई जाता है, और इसका जो value होता है, actually, under root 3 kt by m, ठीक, तो ये जो आपको value रहा करते हैं इसमें आप देख सकते हैं, कि जो V RMS हो गए, वो directly proportional to क्या हो गए, directly proportional to square root of the temperature, ठीक है, तो square root of the temperature अब जो है, temperature को double यदी कर दिया जा रहा है, double temperature को कर दिया जा रहा है, तो जो V RMS हो जाएगा, क्या हो जाएगा, V RMS हो root 2 times हो जाएगा, actually, ठीक है, root 2 times हो जाएगे, तो answer क्या हो जाएगा हमारा भी हो जाएगा अब दिखे इस पर कई सारे questions रहेगा कभी बोलेगा four times हो गया तो you root से बाहर निकलेगा four तो क्या बनेगा ones हो जाएगा nine times रहेगा तो या बाहर निकलेगा three बन जाएगा कभी कभी बोलेगा कि mass जो है अक्चुलि ठीक है उसको double कर दिया गया, triple कर दिया गया, उसके बाद VRMS कितना होगा, temperature को double triple किया गया, और mass को भी, तो आप इस formula के हिसाब से आप उसको handle कर सकते हो, उस तरह का questions को, और ये question काफी popular actually रहता है, काफी जाधा पूछा जाता है, ठीक है, easy बाते हैं, लेकिन ये फिर भी जो है, कई ब जाधा जाधा content आपको कम समेंड मिले, इसलिए जो है, आपको तेजी से थोड़ा जानकारी देते जा रहे है, ठीक है, बाके आप note कर सकते हैं, बाके repeat करके भी देख सकते हैं, अब देखे, दूसरा जो question आपका जो है, पाचवा question जो आपका है, ठीक है, average velocity, next question, जो है, average velocity of the molecules in a gas, in equilibrium, क्या हुआ करते हैं, तो देखे, average velocity, तो देखे, कोई भी आपका जो molecules या atoms जो रहा करते हैं, ideal gas के case में, या perfect gas के case में, ठीक है, वो random motion में रहता है, उसका कोई fix direction नहीं रहता है, कोई किधर move कर रहा है, कोई किधर move कर रहता है, तो कोई भी random direction में vector actually रहता है, तो उ होगे, zero हुआ करेंगे, तो इसमें जो value होगे, इसमें आपको option तो उपर वाले में देखी रहे हैं, उसमें option temperature पे है, एक और option नीचे होगे, ठीक है, equal to zero, ठीक है, यही हम लोग का जो option होगा, ठीक है, यह option होगा, ठीक है, equal to zero, ठीक, next question में चलते हैं, note भी कर रहे होगे, च साथ में आपके दिमाग में chapter जो एक तरह से recap हो रहा हो, refresh हो रहा हो, question करने से यही फायदा रहा करता है, साथ में आपका competition वगर का भी तियारी होता रहा था, और कुछ, तो graduation में भी, कुछ के university में objective question पूछी जाते हैं, तो उनमें direct काम आ जाएगा, ठीक है, और competitions, जिसमें objective भी रहा करते हैं, देखते हैं, उसमें तापको काम आएगा, ही आएगा, ठीक है, बस यह level 1 category का question है, fundamental direct question है, ठीक है, अब हम लोग आते हैं, next question, जो कि हम लोग का छथा number question है, the average energy of molecules of monoatomic gas, यह ध्यान रखते हैं, कभी-कभी आपको बोलेगा, diatomic, कभी triatomic, कभी polyatomic, ऐसे कर तो यह जो actually बोल रहा है, the average energy of molecules of monoatomic gas, तो monoatomic gas जो रहा करते हैं, जैसे आपका noble gas के जितने भी, noble gas जितने भी रहते हो, monoatomic form में रहते हैं, जैसे helium होगे, neon होगे, xenon होगे, यह सभी जो है, वो monoatomic form में रहते हैं, ठीक है, इसका doubling वगारा नहीं हुआ करते हैं, तो यह monoatomic gas रहा करते हैं, तो बोल रहा है कि monoatomic gas का जो है, particular temperature T पे जो है, उसके average energy कितना हुआ करेंगे, तो according to the Maxwell Bolgman distribution law, आप जानते हैं actually, कि average energy associated with each molecules, जो हुआ करते हैं, क्या होता है, for each degree of freedom, average energy, यह average जो रहा करेगा, ठीक है, for each molecules, हर एक molecules के लिए, ठीक है, वो क्या रहा करते है, for each degree of freedom, 1 by 2 kt, तो धल से आप इसको देख करके, इसमें टिक मत मार दीजेगा, यह for each degree of freedom, यह ध्यान रखते है, for each degree of freedom, each degree of freedom, degree of freedom, अब जो है, 3 degree of freedom, जो है, monoatomic gas का रहा करते है, monoatomic का, जो है, 3 degree of freedom, रहा करते है, monoatomic का, ठीक है, ठीक है, यह तीन डिगरी of freedom, जो कि X direction, यह Y direction में, जिससे molecules जो actually रहा करते है, वो either in X, Y, Z direction आपको move कर सकते है, तो इसके पास 3 degree of freedom रहते है, ठीक है, तीन डिगरी of freedom में, यह तीन डिगरी of freedom को consider करते हुए, for each molecule कितने होंगे, ठीक है, कितने होंगे 3 से multiply कर दिजेगा तो 3 by 2 kt actually हो जाएगा तांसर क्या होगा 3 by 2 kt for monatomic वही आपका diatomic देता उसमें जो degree of freedom होते है normal temperature पे वो 5 हुआ करते हैं तो 5 से आप उसको multiply करते हैं तो यह monatomic gas के लिए actually बोल रहा है तो monatomic gas के लिए 3 by 2 kt actually होगे रखा हुआ है देख सकते हैं कि 7th number में भी diatomic के बारे हमें कुछ बात कर रहा है तो हम लोग थोड़ा इसका clear concept concept ही ले ले रहे है clear concept ले ले रहे हैं ताकि हम लोग इन दोनों questions को समझ पहें देखिए इन दोनों questions लगबग एक type का है कभी-कभी आदमी confusion में दोनों का answer same marks up पहले कि वो अलग-अलग actually ठीक है अभी आते हैं तो मालूम चलेगा ठीक है तो चलते हैं देखिए अब खास बात पहले तो आपको मालूम है कि जो गामा होते हैं वही CP by CV होते हैं होते हैं कि नहीं होते हैं ठीक है कि पास degree of freedom आइट्रिली जो है ठीक है यह बोल ही रहा है कि diatomic molecules है और translational तो translational वाला जो है इसके पास 3 degree of freedom रहा करता है translational वाला 3 degree of freedom ठीक है rotational जो हो सकते हैं diatomic के लिए ठीक है diatomic के लिए यह दो हो सकते हैं ठीक है जैसे diatomic molecules है जैसे आप समझ लीजे hydrogen molecule हो गए जैसे diatomic के case में आप बोल सकते हैं जैसे hydrogen हो गए H2, O2, N2, Cl2 ठीक है? जो भी diatomic CO ठीक है? यह सब diatomic gases actually हो ठीक है? तो बोला जा रहा है तो उसके पास translational energy होंगे जो molecules actually रहा करेंगे ठीक है? उसके पास जो है translational energy रहा करेंगे ठीक है? यह diatomic आप इस तरह से pair करके route में इसके imagine कर सकते हैं ठीक है? तो जो diatomic molecules हैं उसके पास आपको क्या रहा सकते है? translational motion हो सकते है translational motion next में जो रहा करेगा ठीक है? वो rotational motion तो x direction में दी है तो इसके पास y और z में rotation हो सकता है यदि y direction में रखा रहा था तो x और z में rotation होता है और यदि z direction में रखा रहा था तो आपको x और y direction में rotation होता रहा था ठीक है? तो देखी तो काने का मतलब है एक एक direction के long रखा हुआ था दो rotational इसके पास होंगे degree of freedom ठीक है? तो 3 और 2, 5 और जो vibrational जो हो सकते हैं वो 2 इसके पास रहा करते हैं दो तरस ये वैबरेट कर सकते हैं तो total degree of freedom जो हो गए total degree of freedom वो कितने हो गए? ठीक है? वो 3 translational वाला plus 2 rotational वाला और 2 जो है ये vibrational वाला ठीक है? तो ये T translational वाला ये rotational वाला, ये vibrational वाला देखिए ध्यान रखते हैं कि vibration वाला तब तक आप नहीं लेते हैं जब तक वो higher temperature के बारे में बात नहीं करें नहीं तो बोल देगा question में कि vibration वाला consider करीए जैसा कि इसमें consider करने के लिए बोला हुआ है, ठीक है? तो इसके पास degree of freedom कितने हो गए? साथ हो गए, ठीक है? इस total मिला करके साथ degree of freedom हो गए, ठीक? अब जो है, हम लोग जानकारी के रूप में ये साथ degree of freedom हो गए ये पहले ते clear हो गए आपको जो है अब जो है, आपको मालूम है कि energy जो associate रहेंगे, ठीक है? यहीं पर हम लोग each molecule, तो कितने हुआ करेंगे? ठीक है? उसका आपास degree of freedom कितने रहा रहते हैं? ठीक है? 7, ठीक है? और by 2, बोले था ना कि एक degree of freedom से associated 1 by 2 होता है, तो साथ हो से क्या हो जाएगा? 7 by 2 kt हो जाएगा, ठीक है? तो ये जो 7 by 2 kt for each molecule है, तो आप इन molecule के साथ, या 1 gram molecule के साथ काम करिएगा, तो 1 gram molecule के साथ आप यदि बोलते हैं, 1 gram molecule के साथ, इसका मतलब हो रहा है, 1 gram molecule का मतलब क्या? 1 mole के साथ, तो 1 mole के साथ मतलब कितने number of particle? तो number of particle, एवगेडरो number, एने तो जो आपका ये energy रहेंगे, ठीक है, जो ये energy आपका रहा करेगा, for 1 gram molecule जो energy रहा करेगा, इसो रहा करेंगे, उसको कितना दे देजिएगा? इससे multiply कर देजिएगा, इतना particle से into 7 by 2 kt और ये जो energy रहता है, ये जो total energy आच्छले है, या वो internal energy के form में, आच्छली रहता है, internal energy, तो internal energy के लिए हम लोग जो एक special symbol को हम लोग show करते हैं, ठीक है, internal energy के form में रहता है, तो internal energy के लिए हम लोग special symbol के परियुक करते हैं, क्या करते हैं, U से हम लोग इसको denote करते हैं, तो ये हम लोग का जो है, U actually जो है इतना के बराबर लिख सकते हैं जो कि 7 by 2 NAKT हो सकता है इसको थोड़ा मिटा ले रहे है actually ठीक है ताकि थोड़ा से हम लोग को जगा यहाँ पर मिले हम लोग इसको फिर वापस जो है वहाँ पर लिख पाएंगे ठीक है तो आप उसको अराम से समझ सकते हैं ठीक है उसको बना सकते हैं आप अराम से ठीक है तो इस टॉपिक को हीम आपको पूरी तरह से किलिए कर दे रहे हैं तो यह समझ में आ गया कि इसको तो इसको भी थोड़ा सा मिटा ले रहे हैं यह वाला भी topic को मिटा ले रहे हैं, इसके बात कर ही चुके हैं, ठीक, तेजी से इसको मिटा ले रहे हैं, आप यह नोट कर लिए होगा तो ठीक है, वरना पीछे repeat करके आप उसको एक तरह से वापस समझ सकते हैं, इसलिए बोले थे कि आप note भी साथ में करते हैं, वरना यह त झो है, एक ग्राम मौलकूल के साथ जो है, तो एनजी जो होगा, एनर्जी, एनर्जी, ठीक है, for one gram molecule, for one gram molecule ठीक है, one gram molecule, थोड़ा लाइक करनाया एक्ष़डी, थोड़ा दिर में सही हो जाएगा, वन ग्राम मॉलकुल ये क्या हो जाएंगे इसको internal energy के form में जो हम लोग दिये थे तो हम लोग क्या है 7 by 2 kt है ये ध्यान रखेएगा 7 by 2 kt क्यों लिख रहे हैं actually 7 by 2 क्यों लिख रहे हैं क्योंकि इसमें translational, rotational और 7 में vibrational बोल दिया है नहीं बोला रहेगा तो vibrational नहीं लेंगे वरना high temperature भी बोला हुआ रहेगा तब भी vibrational लेते हैं ठीक है high temperature बोले तब और नहीं तो फिर clear बोला हुआ है कि vibration को भी consider करें तब 7 by 2 वरना क्या होता 3 plus 2 5 ही रहता जो कि अगला question में इस्तमाल होगा इसलिए हम इतना ज़्यादा इस पर discuss कर रहे है अब जो cv रहते हैं ठीक है जो specific heat at constant volume जो रहा करते हैं उसको आप क्या दे सकते हैं उसको आप du by dt से इसको दे सकते हैं तो यहाद पर हम लोग fix करके इसका value को ले रहे हैं तो u by t के रूप में आप इसको लिख सकते हैं तो u by t के रूप में इसको लिख सकते हैं तो यहाद आपर खी करना इसाद को एकssa क्यों कि यह तो आपको for each molecule था तो इन No of molecules मत्दा एकार अब अबढ़र पॉल्कुल के साथ, तो multiply कर देंगे, तो n into k, यह देख रहे हैं न, n into k बन जाएगा, तो 7 by 2, और यह r हो जाएगा, चुकि मिटाये थे, तो फिर्स को बाद हम आगे बढ़ गए, इसको लिखना छोड़ दिये थे, 7 by 2, r2, ऐसा क्यों लिखना है, since, आप जो है, क्या लिख स सकते हैं, r, तो वही 7 by 2, rt आपका हो जाएगा, क्या, u, तो u जो है 7 by 2, rt, और divided by आप r कर दिजेगा, तो यह क्या हो जाएगे, यह आपका 7 by 2, r हो जाएगा, ठीक है, तो यह internal energy associated with 1 mole हो गया, या 1 gram molecule इसको बोलते हैं, ठीक है, या इसको बोल सकते हैं, इतना 1 अबगेद् energy, ठीक है, तो cb का value आपको 7 by 2, r, हो गया, cp का value आप निकाल सकते हैं, किस relation से आपको मालूम है, कि cp क्या होता है, cp को जो आप लिख सकते है, cp minus cv होता है, आप के बारा और तो cp को आप लिख सकते हैं cb प्लस r लिख सकते हैं तो cb आपका वैलू कितना है actually cb का जो वैलू है cb का वैलू आप लाए हुए थे 7 by 2r ठीक है आया हुआ था ना और प्लस यह r तो 7 by 2r प्लस r कितना हो जा रहा है यह 9 by 2r हो गया actually ठीक है 9 by 2r अब जो है गामा का definition लगाई है आप इसमें चोगे तो गामा is equal to क्या होते है cp by cv ठीक है cp by cv ठीक है cp by cv ना कि cv by cp लिख दीजएगा ठीक है cp by cv तो आप इसको रखेगा तो यह 9 by 2 और यह r और divided by यह कितना हो जा रहा है divided by cv cv है 7 by 2r ठीक है तो आप इसको रखेगा तो यह कितना आ जाएंगे 9 by 7 आ जाएगा और इसको आप लाएगा solve करेगा तो यह 1.29 हो जाएगा actually ठीक है 1.29 तो जो value रहा करेंगे ठीक है वह 1.29 होंगे कब diatomic gas molecule के साथ और बहुत बड़ा ध्यान रख consider करेंगे तब या higher temperature पे बाते कर रहा होगा तब वरना यह दो वाला हम लोग add नहीं करेंगे जो कि अगला question में यह just इस्तमाल होगा ठीक है अगला question में भी तो उसी तरह का push रहा है the ratio of two specific heat cp by cv of a diatomic gas तो क्या आप 1.29 मार दीजेगा नहीं गलत हो जाएगा ऐसे this no option भी न देते हैं इसमें तीन ट्रांसलेशनल और दो रोटीशनल वाला एक्चुली ठीक है तो उसको consider करके हम लोग अभी काम करेंगे और देखेंगे क्या value आता है ठीक है इसलिए हम लोग इतना discussion की है ताकि यह topic ही आपक्लियर होगा यह topic अब आप से कभी भी पूछेगा तब यह इधर उदर आप कुछ देखने लगी और गाने सुनने लगी यह कुछ और करने लगी ठीक है आप इसको अच्छे तरह से देखते रहते हैं और साथ में नूट भी करते रहते हैं इसके बारे में हम लोग बाद ने भी करेंगे प्लक लगाने के लिए अक्शुली बोल र इसके साथ क्या करेंगे normal रूप से सवाल नार्मल रूप से सवाल यह बोला हुआ है तो gama जो हैं हम लोग का ज़्छा 5 degree of freedom के हसाब से काम करेंगे तो देखए CP by CV तो देखए CP जो हम लोग का रहेगा जो हम लोग क्या लिखेंगे इसमें CV पहले देख़े clear कर लिए CV जो रहेंगे तो क्या होंगे 5 by 2 R हो जाएगा ऐसा क्यों लिख दिए जैसा अभी फिलहाल में उपर में हम लोग काम कर रहे थे तो 7 degree of freedom लिए थे तो multiply किये ना इसको 7 by 2 R T आया था तो हम लोग का CV कैसे आया इसको by T से कर दिये 7 by 2 R आया 7 degree of freedom लिए थे दो vibrational वाला भी consider किये थे तो अब इसको नहीं करेंगे तो 3 plus 2 5 तो 5 by 2 R हो जाएगा और CP का value क्या हो जाएगा 5 by 2 R और plus R 5 by 2 R और plus R तो ये क्या हो जाएगे ये 7 by 2 R हो जाएगा 7 by 2 R इस बार ये value हो जाएगा तो इसको आप जो डिवाइड करेंगा 7 by 2 R ठीक है 7 by 2 R divided by क्या 5 by 2 R तो ये कितने आएगे ये आपको आएगा 7 by 5 जोकी 1.4 होता है तो ये 1.4 आएगे आप इसका unit नहीं बोल सकते है देख रहे है ना ये एक ही चीज का रेसियो है रेसियो का unit थोड़ी नहीं होता होता है एक number होता है एक factor होता है ठीक है इसको adiabatic factor भी बोलते है 1.4 आएगे तो 1.4 ये भी होगा तो देखे इस दोनों questions में यदि vibration बोला हुआ है तो उसका value 1.29 आ रहा है और यदि vibration नहीं बोला हुआ है higher temperature भी नहीं बोला हुआ है normal group से बोला हुआ है तो 1.4 लेते हैं अब आपका दिमाग में बोलेगा कुछ नहीं बोला हुआ है तो 1.4 वाला value लेके चलेंगा vibrational वाला लेके नहीं चलेंगा तो हम लोग आगे बढ़ते हैं इसका पूरा topic discussed हुआ और आपको clear भी हुआ इसे associated आपकोई भी numerical रहेगा तो इसमें ये सावधानी आपके दिमाग में हमेशा आएगा एक चलेंगा और ध्यान में रखना भी ये वरना गलत कर सकते हैं ठीक है अब 9th नमबर यही 2 questions है इस 2 questions के बाद discussion complete हो जाएगा हमें इस बात को ध्यान दखें कि थोड़ा video जो है short short में रहे ताकि आप अच्छा से concentrate होकर के इसको जो है सीख पाईए तो the kinetic energy per unit volume of a perfect gas perfect gas बोले या ideal gas बोले एक ही बात है तो देखे पहले इसके बारे में हम लोग जानकारी थोड़ा से दे दे रहे kinetic energy जो हुआ करते है kinetic energy per unit volume per unit volume kinetic energy per unit volume जो रहा करते है for perfect gas जो रहा करते है वो कितना value का हुआ करता है 1 by 2 rho c square होता आप इसको दिमाग पर रखने के लिए आप कुछ ऐसा दिमाग पर रखे 1 by 2 जैसे लिखते हैं half mb square m mass divided by volume कर दीजेगा तो क्या हो जाएगा rho बन जाएगा half rho c square ठीक है kinetic energy per unit volume हो गया या energy density भी इसको बोलते है अब हम लोग आभी देखेते क्या since p is equal to 1 by 3 rho c square यह देखेते तो इसको आप kinetic energy per unit volume में आप दे सकते है energy density के form में कैसे दे सकते हैं इसको आप ऐसे करके लिख सकते हैं 2 by 3 into 1 by 2 rho c square ऐसा लिख देने से क्या हो गया कि यह तो 1 by 3 ही रहा गया 2 टू कड़ जाएगा ना अर रहा गया 1 by 3 लेकिन ऐसा लिखने से आपको जो है आप इसको kinetic energy per unit volume के टर्म में इसको लिख दी यह वाला जो है वो 3 by 2 और यह 3 by 2 यह क्या हो गया यह 3 by 2 और यह P ठीक है 3 by 2 P तो आपका option क्या हो जाएगा 3 by 2 P हो जाएगा अब last question last question यह है आपका जो है for a gas the RMS speed at 800 Kelvin बोले तो यह question बहुत popular रहा था यह RMS वाला जो है V RMS directly proportional to the square root of the temperature तो बोल रहा है कि 800 Kelvin पे ठीक है जो RMS speed था वो 200 Kelvin के तुलना में कितना हो गया अच्छली तो देखिए 200 पहले 800 था 800 जो है उसको 200 के term में लिखीगा तो कैसे लिख सकते है 4 into 200 लिख सकते है लिख सकते है ना तो 4 into 200 लिख सकते है तो 200 के term में ही आपसे बोल रहा है अंसर में नहीं आएंगे आपको जो है आप इसको देख सकते है इसमें आपको देख सकते है एक्छली जो ज़्यादा scroll हो गया last option तीन ही option दिया हो था ना last भी option थी लेकिन हम लोग का उधर कहीं option मिल गया same as at 200 Kelvin तो ये तो होगा नहीं होगा क्या twice times the value of 200 Kelvin ठीक है तो इस तरह से आप देखें कि topic ये कितना important रहता है VRMS वाला इसी तरह से हम लोग continue रखेंगे discussions को जो है अलगल topic पर और इसी तरह से आप सीखते रहे है ताकि हम जो मेहनत कर रहे हैं वो काम भी है और लगे कि हाँ मेहनत जो किया जा रहा है किसी के काम में आ रहा है कई लोग काम में आ रहा है तो आप इसको share भी करते रहते ताकि कई लोग के पास जो है ये जानकारी पहुंचे और कई लोग को इसका फायदा भी actually मिले ठीक है और आप भी इसका फायदा उठाते रहते हैं, नोट्स भी बनाते रहते हैं, इससे क्या होगा हर एक टॉपिक वाइज का आपका नोट्स रहा जाए, अगर बाकी कभी भी आप देखना चाहिएगा तो आप वीडियो को कभी भी आप यूटूब पे देख सकते हैं, ठीक है, त और नवा जयए सकते हैं, झाल में प्यूटूब